पाकिस्तान में जहां financial emergency तो लगी ही रहती है, educational emergency भी लग गई है, अब वहाँ पे उसके कुर्रम डिस्टिक्ट में sectarian violence चल रहा है जहां पर दो मुस्लिम सेक्ट, सिया और सुनी continuously बहुत पुराने समय से एक दूसरे से लड़ते आ रहे हैं आज के session में हम यही जानेंगे कि यहां पर कुर्रम डिस्टिक्ट में disruption का reason क्या है और यह consistently क्यों exist करता रहा है Hello students, welcome to Chahal Academy, my name is Shubhangi Singh और आज हम बात करने वाले हैं about the sectarian violence that is taking place in Pakistan's कुर्रम डिस्टिक्ट यहां पर मैं साथ ही साथ आपको introduce कराना चाहूंगी UPSC, IS, GS Foundation Recorded Classes से जो की available है only at 24,999 रुपीज जिसमें आपको सिर्फ GS lectures या NCRT lectures नहीं मिलते हैं उसके साथ ही साथ आपको मिलते हैं CSAT essay lectures, current affairs lectures, answer writing practice, test series as well as personalized mentorship तो आप अपनी तयारी scratch से end तक in detail कर सकते हैं चहल Academy के साथ वो भी एक बहुत ही affordable price पे only of 24,999 इस course से related और जानकारी के लिए आप description box में दिये हुए given link पर click करके इसके बारे में और जानकारी प्राप्त कर सकते हैं अब हम वापिस चलते हैं अपनी topic की तरफ जहाँ पर हमने बात की कि यहाँ पर दो sects जो हैं Shia and Sunni sects दोनों ही involved हैं इस sectarian violence में जो पाकिस्तान के कुर्रम district में हो रहा है और यहाँ पर यह जो sectarian violence चल रहा है यह आज का development नहीं है This issue has existed since the days of cold war और आज हम इसी की तह तक पहुँचने की कोशिश करेंगे अभी जो violence start हुआ है कुर्रम district में वहाँ पर यही जो militants हैं उन्होंने 45 Shia travelers को मसाकर कर दिया है और यह जो clashes है Shia और Sunni tribes की यहाँ पर claim किया है इन्होंने almost 64 lives वो भी सिर्फ पिछले 3 दिनों में यहाँ पर जो violence है यह linked है tribal rivalries में यहाँ पर जो कुछ tribes है वो Shia है और कुछ tribes है जो शुन्नी है इनकी rivalries की वजए से यह continuous ongoing violence और massacre इस region में देखा जाता है सबसे पहले इस इंपोर्टेंट जाता समझना की सुन्नी इसलाम और सिया इसलाम कैसे अलग है अब यहाँ पर जो शुन्नी इसलाम है वो यहाँ पर मानता है ऐसी ब्रांच है इसलाम की जो की largest ब्रांच है इसलाम की वो यह मानते हैं यहाँ पर की Muslim community जो है उसको उसको Prophet Muhammad के successor को मानना चाहिए जो उनके बहुत ही करीबी companion थे अबुबकर को तो यह यहाँ पर सुन्नी community चाहती है और स्ट्राइटिंग से चाहती थी कि यहाँ पर Prophet Muhammad के जो successor हो वो उनके companion अबुबकर हो और इनको ही इनको ही successor माना जाता है सुन्नी community में जबकि शिया community में ऐसा मानना है कि Prophet Muhammad के successor उनके cousin और उनके दामाद जो अली थे अली इबिन अभी तलीब उनको यह successor बनाना जाना चाहिए और यहाँ पर यह इनका मानना है कि जो इसलाम की leadership है वो Prophet Muhammad के खांदान में उनके परिवार में ही रहनी चाहिए इस वज़े से अली इबिन अभी तलीब जो है वो rightful heir है rightful successor है और इसी basis पर यह दोनों ही sects जो है वो divided है यहाँ पर इनकी practices और beliefs में भी फर्क देखने को मिलता है जहाँ पर सुने इसलाम यह मानता है कि Muslim community जो है वो driver है of the teaching and law और यहाँ पर focus है four main schools पर जिसको हम hanifi, maliki, shafi और hanbali भी कहते हैं यहाँ पर shia Muslims differ करते हैं और वो एक बहुत strong emphasis रखते हैं कि जो leadership होनी चाहिए वो descendants of aliki होनी चाहिए और यहाँ पर उनको imams बोला जाता है और इनको माना जाता है कि यह divinely chosen है इस काम के लिए और यह lead करेंगे Muslim community को so यह दो major sects हैं जो Islam में exist करते हैं सुनी sect जो है वो जादा बड़ा ब्रांच और बड़ा sect है however Shia Muslims are also equally prominent अब यहाँ पर अगर हम आए current district जहाँ पर हम यह violence देख रहे हैं तो यहाँ पर जो current district है यह अफगानिस्तान के border पर है पाकिस्तान में और दुरंद लाइन जो है जो इंडिया और आफगिज़नस्तान के border को define करती है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के border को define करती है उस पर ये border crossings जो है इस particular district की देखी जाती है यहाँ पर कुर्रम की जो population है वो 7,85,000 और mainly पाश्टून है जिसमें कई तरह की tribes present है including जैमुस, मंगल, मुकबल, मसुजोई, परच मकनी, तुरी और बंगश अब तुरी और बंगश जो है इनमें यही दो tribes है यहाँ पर जो शिया है बाकी साही जो है वो सुन्नी इसलाम को follow करती है यहाँ पर शिया population जो है वो 45% है कुर्रम की population की जबकि पाकिस्तान में शिया population 10-15% के average पर देखी जाती है और यहाँ पर maximum शियास जो है कुर्रम district में वो अपर कुर्रम में रहते हैं जहाँ पर better literacy और development भी देखा जाता है अब अगर सुन्नी dominance की बात करें तो इनका dominance जो है वो lower और central कुर्रम में है और यहाँ पर comparatively as compared to Shia's their lesser literate and development भी इस region की जो है वो कम है अब आते हैं historical division पे कि यहाँ पर इस region में कुर्रम district में जो historical division है वो किस basis पे है तो यह जो Shia Turi tribe है इन्होंने पूरा upper और lower कुर्रम जो है majorly control किया था बट अब यह सर्क concentrated रह गए है अपर कुर्रम में और यह suggest किया जाता है estimates बताते हैं कि 83% population अपर कुर्रम की जो है वो Shia है जिसमें Turi और Bangash tribe दोनों included है अब यहाँ पर जो tribal rivalries है यह sectarian violence जो है वो पहले तो इस बात से start हुआ कि यहाँ पर limited resources है और in limited resources के access के लिए यह tribes जो है एक दूसरे पर compete करती रही और जिससे यह rivalries जो है start हुई इसके अलावा यहाँ पर long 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 British legacy भी देखी जाती है British colonial rule ने यहाँ पर जो patronage और bribery यूज करके कुछ tribes को favor किया और कुछ tribes का इस्तिमाल किया अपने advantage के लिए जिसकी वज़े से यहाँ पर tribal grievances बढ़ गए क्योंकि certain tribes को advantage मिला बढ़ने का उनको resources मिले और बाकी tribes को नहीं मिला थे यहाँ पर जो grievances थे और एक दूसरे tribes का जो conflict था वो हमें बढ़ता गया और यहाँ पर land dispute साथी साथ sectarian tensions जो है बढ़ती हुई देखी गई तो यहाँ पर जो origination है वो basic lack of resources की वज़े से start हुआ फिर यहाँ पर Britishers की वज़े से यह fuel हुआ further dispute जो है और gradually sectarian tensions further बढ़ने लगी and after the Britishers had left and Pakistan got independence 1947 से लेके 2018 तक यह region जो है उसी colonial era के laws के द्वारा governed था इसमें कोई changes नहीं देखे गए थे and finally इस region को merge किया जगया Kyber, Paktun, Kwasi, Fata merger के अंदर federally administrative autonomous territories अब यहाँ पर इस merger के तहत इनको merge किया गया यह कहते हुए कि इनको जो यह region मिलेंगे वो federally administers होंगे जैसे कि हमारे यहाँ union territories होती है या फिर scheduled tribes के लिए special areas होते हैं बैसा कुछ provision मनाये जाएगा और इनके problems और issues जो है resources के वो resolve होंगे बट इस merger का भी कोई effect देखने को नहीं मिला और इनके जो underlying tensions और issues हैं वो अभी तक resolve नहीं होए यह तो बात होगे इनके domestic setup की इनके domestic issues की बट यहाँ पर जो violence है वो सिर्फ domestic issues से rooted नहीं है यहाँ पर international underpinnings भी है developments है across the globe जिन्होंने कुर्रम district के sectarian violence को directly fuel किया है तो सबसे पहला है यहाँ पर Iranian revolution जो की 1979 में हुआ था इरान में जब theocracy established हो गई वो भी siya theocracy तो यहाँ पर जो इरान था वो shia dominated हो गया जो की back कर रहा है shia's को and Saudi Arabia is sunni dominated and backing sunni islam और यहाँ पर यह जो sectarian divisions का battle ground बना वो कुर्रम बना यहाँ पर एक proxy battle ground जो है वो कुर्रम बना और यहाँ पर tensions जो है और violence जो है यहाँ पर merge होता हुआ देखा उसके बाद Soviet Afghan war जो 1979 से 1989 तक रहा कुर्रम जो है base रहा US bank मुझाहिदीन का और यहाँ पर refuge बनके रहा अफगान sunni refugees का यह war जो है एक बड़ा reason है जिसकी वज़े से यहाँ पर जो armed groups है और जो militias है वो बढ़ती गई और यहाँ पर militants supply of arms और इसकी वज़े से यहाँ पर further जो यहाँ पर violence था वो fuel हुआ और violence को support भी मिला इसके बाद अगर हम बात करें जनरल जिया अल हुक की policy जो की 1977 से 1988 तक देखी गई तो यह जो military regime थी जिया अलुहा की उस दोरान sunni islamization वाली policies की वज़े से यहाँ पर focus किस पर था कि sunni का sunni islam sect को promote किया जाए और पाकिस्तान में जैसे कि हमें पता है कि shia population overall average जो है वो काफी कम है इसके अंतरगत यह जो पाकिस्तान में sunni islamization चला था उसकी वज़े से यहाँ पर further कुर्णम में effect देखने को मिला क्योंकि हमें पता है यहाँ पर dominant population जो थी starting से वो shia's की थी और finally जब sunni Afghan refugees का excessive influx देखा गया वहाँ पर shia Turi and Bangas tribes की position जो है वीक होने लगी इन सारे international reasons की वज़े से भी कुर्रम district में कभी भी यह जो sectarian violence है settle नहीं हो पाया यहाँ पर negotiations नहीं हो पाई यहाँ पर diplomatic intervention नहीं हो पाया रधर इन tribes के बीच के conflict को यूज किया गया as proxy battleground to prove their own points अब यहाँ पर जो हमें समझ में आ गया है तो यहाँ पर देखते हैं कि अब ऐसा क्या चल रहा है कि 1970 से start हुई लड़ाई conflict अभी भी खतम नहीं हो रहा है तो यहाँ पर recent episodes जो है अगर हम बात करें sectarian violence की तो वो reason रहा है अफगान कालिबान एंटीटीपी का जिसकी वज़े से यहाँ पर local sectarian tensions जो है जहाँ पर हम बात कर रहें influx of अफगानी refugees की उनकी वज़े से यहाँ पर militants जो है अपने grievances exploit करवा रहे हैं और यहाँ पर governance और development issues जो है वो address नहीं किये जा रहे हैं और यहाँ पर इस वज़े से यह further violence जो है continued है इसके अलावा 2007 से लेके 11 तक यहाँ पर भेंकर massacre चला है जहाँ पर 2000 लोग including both of the sects Sia and Sunni को मारा गया और यहाँ पर 5000 से जादा लोग address हुए साथी साथ कई लोग displaced हो गए उनको पाकिस्तानी government के data के हिसाब से ऐसे कई लोग है जो displaced हो गए और उनके numbers भी present नहीं है तो यहाँ पर 2007-11 में भी यह bloodshed देखा गया और अब recent जो violence है वो basically start हुआ है छोटे से land dispute से वो भी Shia Turi tribe के बीच और Madgi Kalay जो की एक Shunni tribe है उनके बीच जिसकी वज़े से already 50 death फिल से हो चुकी है अब यह जो sectarial violence है एक छोडे से छोडे dispute को एक sectarial conflict एक sectarial massacre बना देता है और it calls for intervention not just at the national level but also at the international level I hope this topic से related आपको सारी dimensions address हुए है आपको समझ में आए है and now we have a practice question for you here discuss the historical and geopolitical factors that have contributed to the persistent sectarian violence in Purram district of Pakistan in your answer analyze the role of external influences tribal dynamics, governance challenges in excavating the conflict also evaluate the effectiveness of recent security measures in the min mitigating this violence you can send in your answers in the comment section our team will get back to you on this and for more such videos and content related information you can subscribe to our YouTube channel that was all from my side thank you so much for Johnny I like this video about that we're out right I have a for you I also have managed about